Hello everyone, welcome to electrical department. आज के इस वीडियो में हम IMRE के सभी चैप्टर से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का प्रैक्टिस सेट टू देखेंगे। इसके पहले भी एक वीडियो आ चुका है IMRE का, जिसमें हमने प्रैक्टिस सेट वन देखा था। उसमें भी मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देखे थे और उसमें लगभग तीस या बत्तीस क्वेश्चन थे। तो इस वीडियो में भी हम पूरे चैप्टर से, क्योंकि हमने सभी चैप्टर आपका समाप्त कर दिया है, तो सभी चैप्टर से इसमें क्वेश्चन पिक किए हैं। तो ये आपका प्रैक्टिस सेट टू है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं और हम प्रैक्टिस सेट टू देखते हैं। अब प्रैक्टिस सेट टू का पहला क्वेश्चन देखते हैं। आपका पहला क्वेश्चन जो है वो करा है कि इलेक्ट्रिक टेस्टर में किस प्रकार का बल्ब प्रयुक्त होता है। पहला ऑप्शन है तापदीप, दूसरा है पारा, गलती से टाइप हो गया यहाँ पे, तीसरा है नियान और चौथा है कार्बन। तो आंसर बताइए आप लोग कि इलेक्ट्रिक टेस्टर में किस प्रकार का बल्ब प्रयुक्त होता है, तापदीप्त, पारा, नियान या फिर कार्बन। तो देखिए जो इलेक्ट्रिक टेस्टर होता है उसमें नियान का बल्ब प्रयुक्त होता है। तो इसमें आपका जो तीसरा ऑप्शन है वो करेक्ट है। अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है कि इनमें से कौन सा बिजली का टूल है जिसका प्रयोग हम बहुत कम जगह में स्क्रू लगाने के लिए करते हैं। इनमें से कौन सा बिजली का टूल बहुत कम जगह में स्क्रू लगाने हेतु उपयोगी है। तो पहला ऑप्शन है कटिंग, दूसरा है लॉन्ग नोज प्लायर, तीसरा है पोकर और चौथा है मैलेट। तो जल्दी से आप लोग इसका आंसर बताइए कि इनमें से कौन सा बिजली का टूल है जिसका प्रयोग हम स्क्रू लगाने के लिए बहुत कम जगह में करते हैं। देखिए जो पहला ऑप्शन है कटिंग, ये तो बिल्कुल गलत है, और दूसरा ऑप्शन है लॉन्ग नोज प्लायर, ये सही है, और तीसरा है पोकर, ये भी गलत है, और चौथा है मैलेट। मैलेट जो होता है लकड़ी का हथौड़ा होता है, तो ये भी गलत है। इसमें जो आपका दूसरा ऑप्शन है लॉन्ग नोज प्लायर, ये दूसरा ऑप्शन आपका करेक्ट है। अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन number three. Question number three करा है कि मशीन का पेंच खोलने के लिए किस औजार की आवश्यकता पड़ती है। तो पहला ऑप्शन है आपका फेस टेस्टर की, दूसरा है स्क्रू ड्राइवर की, स्पैनर की, तीसरा चौथा है सेंटर पंच। देखिए फेस टेस्टर से क्या होता है, स्क्रू स्क्रू को नहीं खोला जाता है, स्क्रू ड्राइवर से स्क्रू को खोला जाता है, जबकि स्पैनर का प्रयोग नट बोल्ट जो होता है उसको कसने के लिए किया जाता है। तो इसमें आपको जो दूसरा ऑप्शन है स्क्रू ड्राइवर, ये करेक्ट है। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है question number four. Question number four का रहा है कि हेक्सा ब्लेड की मोटाई होती है। पहला ऑप्शन है जीरो पॉइंट फोर से जीरो पॉइंट फाइव एम एम, दूसरा ऑप्शन है जीरो पॉइंट सिक्स थ्री से जीरो पॉइंट एट एम एम, तीसरा ऑप्शन है एक से वन पॉइंट टू एम एम और चौथा ऑप्शन है आपका एक वन पॉइंट टू से वन पॉइंट फाइव एम एम। तो आप लोग बताइए जो हेक्सा ब्लेड होती है उसकी मोटाई कितनी होती है। इसमें देखिए जो आपका दूसरा ऑप्शन है वो करेक्ट है। हेक्सा ब्लेड की मोटाई जो होती है जीरो पॉइंट सिक्स थ्री से जीरो पॉइंट एट एम एम तक होता है।
अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका question number five. Question number five का रहा है कि इंजीनियरिंग स्टील रूल का अल्पमान होता है। पहला ऑप्शन है एक एम एम होता है, अल्पमान मतलब समझते हैं आप बिल्कुल न्यूनतम मान। पहला ऑप्शन है एक एम एम, दूसरा है zero point two five M M, तीसरा है point seven five M M और चौथा है जीरो पॉइंट फाइव एम एम। तो आप लोग बताइए कि इंजीनियरिंग स्टील टू रूल जो होता है उसका अल्पतम मान कितना होता है। तो जो इंजीनियरिंग स्टील रूल आप देखे होंगे उसका अल्पतम मान होता है जीरो पॉइंट फाइव एम एम होता है। चौथा ऑप्शन इसमें आपका करेक्ट है। अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका question number six. Question number six का है कि वर्षा के समय औजारों को जंग से बचाने के लिए उन पर क्या लगाना चाहिए। पहला ऑप्शन है ग्रीस लगाना चाहिए, दूसरा है सरसों का तेल, तीसरा है पेट्रोल और चौथा है मिट्टी का तेल। तो आप लोग इसका आंसर बताइए कि वर्षा के समय औजारों को जंग से बचाने के लिए उन पर क्या लगाना चाहिए। देखिए वर्षा के समय औजारों को जंग से बचाने के लिए देखिए सरसों का तेल नहीं लगाया जाता है, ना तो पेट्रोल ही ना तो मिट्टी का तेल ही। जो सही ऑप्शन है आपका ग्रीस लगाया जाता है। पहला ऑप्शन जो है आपका करेक्ट है। अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। आपका अगला क्वेश्चन है question number seven. Question number seven का रहा है कि हल्की वस्तुओं को ठोकने के लिए किस हैमर का प्रयोग करते हैं। पहला ऑप्शन है बाल पेन हैमर, दूसरा है क्रॉस पेन हैमर, तीसरा है स्ट्राइट पेन हैमर और चौथा है मैलेट। तो हल्की वस्तुएं जो होती हैं उनको ठोकने के लिए हम किस प्रकार के हैमर का प्रयोग करते हैं। देखिए इसमें जो पहला ऑप्शन है ये गलत है, बाल पेन हैमर का प्रयोग नहीं किया जाता है हल्की वस्तुओं को ठोकने के लिए। और दूसरा और तीसरा तीनों ही ऑप्शन गलत है। मैलेट जो होता है एक लकड़ी का हथौड़ा होता है, हल्की वस्तुओं को ठोकने के लिए हम मैलेट का प्रयोग करते हैं। तो आपका जो चौथा ऑप्शन है वो करेक्ट है। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है question number eight. Question number eight का है कि विद्युत द्वारा आग लगने पर इसमें से रासायनिक का प्रयोग होता है। क्वेश्चन है विद्युत द्वारा अगर आग लगता है तो इसमें किस रासायनिक का प्रयोग किया जाता है। सी ओ टू का प्रयोग किया जाता है, एस ओ टू का किया जाता है या एन टू का किया जाता है या इनमें से कोई नहीं। तो जो लास्ट वाला ऑप्शन है ये तो गलत है कि इनमें से कोई नहीं, ऐसा हो ही नहीं सकता। एन टू ओ का प्रयोग नहीं किया जाता है, न तो एस ओ टू का किया जाता है। इसमें जो सही ऑप्शन है आपका सी ओ टू का प्रयोग किया जाता है। जब इलेक्ट्रिक के द्वारा आग लगती है तो उसमें सी ओ टू का प्रयोग होता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है question number nine. Question number nine का रहा है कि एल्युमिनियम के पतले तारों को जोड़ने में प्रयोग करते हैं। एल्युमिनियम का जो पतला वायर होता है अगर किसी से जोड़ना है उसको तो क्या प्रयोग करते हैं? प्लायर का प्रयोग करते हैं, नोज प्लायर का प्रयोग करते हैं या फिर सोल्डर आयरन का प्रयोग करते हैं या फिर उपरोक्त सभी।
तो देखिए इसमें जो आपका प्लायर जो दिया है, प्लायर जो है ये गलत ऑप्शन है आपका। नोज प्लायर का भी प्रयोग नहीं करते हैं। सोल्डर आयरन जो होता है वो एल्यूमिनियम के, उसकी सहायता से हम एल्यूमिनियम के पतले तारों को जोड़ सकते हैं। तो इसमें जो तीसरा ऑप्शन है आपका वो करेक्ट है। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन number ten. Question number ten का रहा है कि हेक्सा ब्लेड किस धातु का बना होता है। तो पहला ऑप्शन आपका मृदुल इस्पात का बना होता है, स्टेनलेस स्टील का बना होता है, या उच्च कार्बन इस्पात, या फिर उच्च वेग स्टील का। तो आप लोग इसका आंसर बताइए कि हेक्सा ब्लेड किस धातु का बना होता है। ये IMRE के पहले चैप्टर से ज़्यादातर क्वेश्चन इस वीडियो में लिए हैं। तो अगला जो वेब प्रैक्टिस सेट वगैरह आएगा उसमें हम आगे का भी क्वेश्चन लेंगे। ये सभी क्वेश्चन जो है आपको पिछले वीडियोज़ में नहीं मिलेंगे, ये सभी क्वेश्चन भी एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। तो बताइए आप लोग हेक्सा ब्लेड जो होता है किस धातु का बना होता है। देखिए हेक्सा ब्लेड जो होता है वह उच्च कार्बन इस्पात का बना होता है। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ग्यारह। क्वेश्चन नंबर ग्यारह का है कि विद्युत आघात के पश्चात सबसे पहले क्या करना चाहिए। अगर इलेक्ट्रिक शॉक लगता है तो सबसे पहले क्या करना चाहिए? पहले कृत्रिम श्वसन ही दे देना चाहिए, या फिर जिस विद्युत स्रोत से व्यक्ति चिपका हुआ है यह सुनिश्चित करना चाहिए कि संपर्क टूट जाए। और तीसरा ऑप्शन है डॉक्टर को सूचना देना चाहिए, या फिर देखना चाहिए कि साँसें चल रही है या नहीं। देखिए जब किसी व्यक्ति को इलेक्ट्रिक शॉक लगता है तो सबसे पहले हम उसको कृत्रिम श्वसन तो नहीं दे देंगे, ये गलत है। और डॉक्टर को सूचना भी तुरंत नहीं दे सकते हैं, ये भी गलत है। और ये भी नहीं देखना चाहिए कि उसकी साँसें चल रही हैं या नहीं। सबसे पहले यह देखना चाहिए कि वह जिस स्रोत से वह उसका कनेक्ट कनेक्ट हो चुका है, वो जिस जिससे इलेक्ट्रिक शॉक लग रहा है, वह संपर्क टूट जाना चाहिए। तो आपको दूसरा ऑप्शन जो है वो करेक्ट है इसमें से। अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। आपका अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बारह। क्वेश्चन नंबर बारह कह रहा है कि किसी जाब को मजबूती से पकड़ने के लिए प्रयुक्त औजार कौन सा है। किसी जाब को मजबूती से अगर पकड़ना है तो उसमें प्रयुक्त औजार कौन सा है। आपने वर्कशॉप में देखा होगा, उसका नाम बताइए कि किसी जाब पर अगर कार्य करते हैं उसको मजबूती से पहले पकड़ा जाता है। तो पहला ऑप्शन है वाइस, दूसरा जिमलेट, तीसरा रैचिट ब्रश और चौथा इनमें से कोई नहीं। तो बहुत ही ईजी क्वेश्चन है, सब लोगों को ये पता होगा कि जाब को मजबूती से पकड़ने के लिए हम वाइस का प्रयोग करते हैं और आपका वाइस जो होता है कई प्रकार का होता है। अब आप लोग इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए, क्वेश्चन नंबर तेरह। क्वेश्चन नंबर तेरह का रहा है कि भीगे हुए शरीर का प्रतिरोध होता है। भीगे हुए शरीर का प्रतिरोध कितना होता है? पहला ऑप्शन है शून्य होता है, ज़्यादा होता है, कम होता है या फिर अनंत होता है। अगर शरीर भीगा है तो प्रतिरोध कितना होता है? जैसे आप अंदाजा लगाए अगर शरीर भीगा रहता है तो इलेक्ट्रिक शॉक ज़्यादा लगता है, तो V बराबर क्या होता है, I into are होता है। तो करंट लगता है ना आपका, I बराबर क्या हो जाएगा, आई बराबर हो जाएगा आपका वी अपान आर हो जाएगा। देखिए अगर शरीर भीगा रहता है तो प्रतिरोध जो होता है आपका कम रहता है, और अगर शरीर शुष्क रहता है मतलब सूखा रहता है तो प्रतिरोध क्या होता है आपके शरीर का, अधिक होता है। इसमें जो तीसरा ऑप्शन है वो करेक्ट है। अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर चौदह। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन क्या करा है कि कृत्रिम श्वसन की सेफर विधि को एक मिनट में लगभग कितनी बार दोहराना चाहिए। जो आर्टिफिशियल रेस्पिरेशन की सेफर विधि होती है उसको एक मिनट में कितनी बार दोहराना चाहिए। तो पहला ऑप्शन है टू टू फाइव टाइम्स, दूसरा ऑप्शन है आपका थ्री टू एट टाइम्स, तीसरा ऑप्शन है फाइव टू टेन टाइम्स और चौथा ऑप्शन है बारह से पंद्रह बार। तो आप लोग इसका आंसर बताइए कि आर्टिफिशियल रेस्पिरेशन की सेफर मेथड जो होता है उसमें एक मिनट में उसको कितनी बार दोहराना चाहिए। देखिए इसमें जो आपका सही ऑप्शन है वो बारह से पंद्रह बार दोहराना चाहिए। चौथा ऑप्शन जो है वो करेक्ट है आपका। अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर पंद्रह। क्वेश्चन नंबर पंद्रह का रहा है कि चिकित्सक के आने से पूर्व दुर्घटनाग्रस्त व्यक्ति को दी जाने वाली चिकित्सा कहलाती है। चिकित्सक के आने से पूर्व दुर्घटनाग्रस्त व्यक्ति को दी जाने वाली चिकित्सा को क्या कहते हैं? पहला ऑप्शन है मनोवैज्ञानिक चिकित्सा, औद्योगिक चिकित्सा और तीसरा है शल्य चिकित्सा या फिर प्राथमिक चिकित्सा। ये चैप्टर जो है आपका पहले चैप्टर से लिया गया है। ठीक इसी प्रकार के क्वेश्चन भी अब एग्जाम में भी पूछे जाएंगे, बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं होगा, इजी टू मीडियम क्वेश्चन होगा। तो इसमें आप सही ऑप्शन जो होगा, चिकित्सक के आने से पूर्व अगर दुर्घटनाग्रस्त व्यक्ति को जो, जो चिकित्सा दी जाती है उसको बोलते हैं ना फर्स्ट एड किट, तो उसे क्या बोलते हैं, प्राथमिक चिकित्सा कहते हैं। चौथा ऑप्शन जो है वो करेक्ट है आपका। अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। क्वेश्चन number sixteen का रहा है कि एक एचआरसी फ्यूज जो होता है किसके विरुद्ध बेहतर सुरक्षा प्रदान करता है। तो पहला ऑप्शन है ओवरलोड के विरुद्ध, शॉर्ट सर्किट के विरुद्ध या रिवर्स करंट के विरुद्ध या फिर ओपन सर्किट के विरुद्ध। एचआरसी फ्यूज जो होता है किसके विरुद्ध बेहतर सुरक्षा प्रदान करता है? तो आपको बता दें जो एचआरसी फ्यूज होता है वह ओवरलोड के विरुद्ध अधिक सुरक्षा प्रदान करता है। तो पहला ऑप्शन जो है इसमें आपका करेक्ट है। अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। आपका अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सत्रह। क्वेश्चन नंबर सत्रह का रहा है कि विद्युत कार्य के लिए किस तरह के जूतों का उपयोग किया जाता है। विद्युत कार्य के लिए किस तरह के जूतों का उपयोग किया जाता है? तो पहला ऑप्शन है चमड़े के सोल वाले कपड़े के जूते, दूसरा ऑप्शन है रबड़ सोल वाले कपड़े के जूते, तीसरा ऑप्शन है मोटे रबर वाले सोल वाले कपड़ों के चमड़े के जूते और चौथा है चमड़े सोल वाले चमड़े के जूते। तो इसका आंसर बताइए आप लोग को, जो विद्युत कार्य के लिए जूतों का प्रयोग किया जाता है वो किस प्रकार का जूता होता है? तो अब वो जो जूता होता है आपका मोटा रबड़ का होता है और मोटा रबड़ सोल वाला होता है और चमड़े का जूता होता है। तो तीसरा ऑप्शन जो है इसमें आपका वो करेक्ट है।
अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, कराए कि निम्न में से कौन सा ट्रांसफार्मर के रूटीन टेस्ट के अंतर्गत नहीं आता है। आपने पढ़ा होगा ट्रांसफार्मर के टेस्ट जो होते हैं कई प्रकार के होते हैं, टाइप टेस्ट होता है, रूटीन टेस्ट होता है, स्पेशल टेस्ट होता है। तो उनमें से कौन सा है जो रूटीन टेस्ट के अंतर्गत नहीं आता है? तो पहला ऑप्शन जो है आपका measurement of insulation resistance, insulation resistance को मापना रूटीन टेस्ट के अंतर्गत नहीं आता है, या फिर measurement of DC resistance winding, या फिर मेजरमेंट ऑफ वोल्टेज रेशियो, या फिर टेम्परेचर राइज टेस्ट। तो आप लोग इसका आंसर बताइए कि ट्रांसफार्मर के रूटीन टेस्ट के अंतर्गत इनमें से कौन सा है जो नहीं आता है। देखिए इसका जो सही ऑप्शन है, देखिए इसमें जो आपका insulation resistance, DC resistance winding और वोल्टेज रेशियो, ये सभी रूटीन टेस्ट के अंतर्गत आता है, लेकिन जो टेम्परेचर राइज टेस्ट होता है वो आपके रूटीन टेस्ट के अंतर्गत नहीं आता है। तो इसमें जो आपका चौथा ऑप्शन है वो करेक्ट है। अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर उन्नीस। क्वेश्चन नंबर उन्नीस का रहा है कि निम्न में से कौन सा टेस्ट सभी प्रकार के ट्रांसफार्मर का किया जाता है। तो पहला ऑप्शन है रूटीन टेस्ट, दूसरा है टाइप टेस्ट, तीसरा स्पेशल टेस्ट और चौथा है सप्लीमेंट्री टेस्ट। तो आप लोग बताइए कौन सा टेस्ट है जो सभी प्रकार के ट्रांसफार्मर का को किया जाता है। तो देखिए जो आपका type test, special test, supplementary test हो गया, ये जो कुछ ट्रांसफार्मर होते हैं उस पर किए जाते हैं, लेकिन जो आपका रूटीन टेस्ट होता है वो सभी प्रकार के ट्रांसफार्मर पर किया जाता है। तो पहला ऑप्शन जो है इसमें आपका वो करेक्ट है। अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर बीस। क्वेश्चन नंबर बीस का रहा है कि test on load time load type changers comes under, मतलब लोड टाइप चेंजर जो टेस्ट होता है वो किसके अंतर्गत आता है? रूटीन टेस्ट के अंतर्गत आता है। क्वेश्चन एक बार समझते हैं, जो on load type changer test होता है वो किसके अंतर्गत आता है? रूटीन टेस्ट के अंतर्गत आता है, या फिर टाइप टेस्ट के, या फिर स्पेशल टेस्ट के, या फिर सप्लीमेंट्री टेस्ट के अंतर्गत। तो इसका आंसर बताइए आप लोग, load type on load type changer test जो होता है किसके अंतर्गत आता है? देखिए रूटीन सप्लीमेंट्री टेस्ट के तो अंतर्गत नहीं आता है, न फिर स्पेशल टेस्ट के अंतर्गत आता है। आपने पढ़ा होगा स्पेशल टेस्ट क्या होता है ट्रांसफार्मर का, न तो टाइप टेस्ट के अंतर्गत आता है। जो इसमें सही ऑप्शन है आपका पहला ऑप्शन करेक्ट है, रूटीन टेस्ट के अंतर्गत on load type changer test आता है। अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। आपका अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर twenty one. क्वेश्चन number इक्कीस का रहा है कि निम्न में से कौन सा ट्रांसफार्मर का सप्लीमेंट्री टेस्ट है? निम्न में से कौन सा ट्रांसफार्मर का सप्लीमेंट्री टेस्ट है? तो पहला ऑप्शन है डाई इलेक्ट्रिक टेस्ट, दूसरा है measurement of the harmonics of no load current, और तीसरा है बैक टू बैक टेस्ट, और चौथा है इनमें से कोई नहीं। तो आप लोग बताइए सप्लीमेंट्री टेस्ट जो है इनमें से कौन सा है?
देखिए डाई इलेक्ट्रिक टेस्ट जो है वो सप्लीमेंट्री टेस्ट के अंतर्गत नहीं आता है इसके अंतर्गत, और दूसरा ऑप्शन भी इसमें करेक्ट है और चौथा भी तो करेक्ट है, तो इसमें सही ऑप्शन जो है आपका वो बैक टू बैक टेस्ट जो होता है वो सप्लीमेंट्री टेस्ट होता है। अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बाईस। क्वेश्चन नंबर बाईस करा है कि ट्रांसफार्मर हमिंग नॉइज उत्पन्न करता है। देखिए ये भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में आ सकता है कि ट्रांसफार्मर किस प्रकार का नॉइज उत्पन्न करता है। पिछले वीडियोस में हमने इस टाइप के क्वेश्चन बता चुके हैं आपको। तो कह रहा है कि ट्रांसफार्मर जो है हमिंग नॉइज उत्पन्न करता है, इसके पीछे का संभवतः कारण क्या हो सकता है? ओवर हीटिंग की वजह से हमिंग नॉइज उत्पन्न होता है, लूज स्टैम्पिंग एंड फिटिंग की वजह से, या फिर ओवरलोड की वजह से, या फिर रॉन्ग टाइपिंग सिलेक्शन की वजह से। देखिए ओवर हीटिंग की वजह से तो नहीं हो सकता है हमिंग का उत्पन्न होना, और इसमें से ये दो ऑप्शन भी गलत ही हैं। रॉन्ग टाइपिंग सिलेक्शन इनकी वजह से या ओवरलोड की वजह से कभी भी हमिंग नॉइज उत्पन्न नहीं होता है। अगर स्टैम्पिंग एंड फिटिंग लूज रहता है तो यह कारण हो सकता है हमिंग उत्पन्न करने का। तो दूसरा ऑप्शन जो है इसमें आपका करेक्ट है। अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री। देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री का रहा है कि insulating materials offers dot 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 offers resistance to the flow of current. Insulating material जो होता है मतलब किस प्रकार का प्रतिरोध उत्पन्न करता है धारा को बहने के लिए, तो very high, very low, moderate या नन। तो आपको पता ही है कि इंसुलेटिंग मटेरियल जो होता है वेरी हाई रेजिस्टेंस होता है। तो इसमें जो पहला ऑप्शन है वही करेक्ट है। बहुत ही इजी क्वेश्चन था ये। अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन number twenty four. Question number twenty four का रहा है कि वर्निश इजा, वर्निश आपको पता है एक प्रकार का इंसुलेशन है, तो बताइए कि वर्निश किस प्रकार का इंसुलेशन है? सॉलिड इंसुलेशन है, लिक्विड इंसुलेशन है, गैसियस इंसुलेशन है, या फिर इनमें से कोई नहीं। जो भी स्टूडेंट डाउट वाले ग्रुप में होंगे वो ये क्वेश्चन अभी हमने वहाँ पे भेजा था कि वर्निश किस प्रकार का इंसुलेशन है, तो कई लोगों ने इसका सही आंसर दिया था, वर्निश जो होता है लिक्विड इंसुलेशन होता है। अब लास्ट और अंतिम क्वेश्चन देखते हैं। अंतिम क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव। कराए कि इंसुलेटिंग मटेरियल जो होता है उसका स्ट्रेंथ और डाई इलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ कैसा होना चाहिए। तो इसके भी चार ऑप्शन दिए गए हैं, आपको दिखा देते हैं। क्वेश्चन समझते हैं कि जो इंसुलेटिंग मटेरियल होता है उसका स्ट्रेंथ और डाई इलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ कैसा होना चाहिए। अब ये ऑप्शन है आपके सामने, आप बताइए कि इसका जो इंसुलेटिंग मटेरियल होता है उसका स्ट्रेंथ और डाई इलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ कैसा होना चाहिए।
पहला ऑप्शन है high strength low dielectric strength, दूसरा ऑप्शन है low strength low dielectric strength, तीसरा है high strength high dielectric strength और चौथा है low strength high dielectric strength. देखिए जो आपका इंसुलेटिंग मटेरियल होता होता है उसका डाइइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ तो उच्च होना ही चाहिए, साथ साथ उसका स्ट्रेंथ भी उच्च होना चाहिए। तो हाई स्ट्रेंथ मतलब हाई डाइइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ, तो जो तीसरा ऑप्शन है ये आपका इसमें ये करेक्ट है। तो आज के इस वीडियो में केवल इतना ही। ये आपका IMRE का प्रैक्टिस सेट टू था, ये जो था आपके IMRE सब्जेक्ट का प्रैक्टिस सेट टू था। देखिए आपका एग्ज़ाम जो है लगता है कि तेईस जुलाई से नहीं हो पाएगा, लेकिन आप लोग तैयारी करते रहिए, एग्ज़ाम होगा, ज़रूर होगा एग्ज़ाम, लेकिन कुछ लेट हो सकता है, हो सकता है अगस्त में हो, जल्द ही इसका अपडेट आ जाएगा क्योंकि मॉक टेस्ट नहीं हुआ है। और आपको बता दें जैसे बीटेक वालों का एग्ज़ाम अगर हो रहा है उनका शायद सत्रह जुलाई से कि इक्कीस जुलाई से है, तो उन लोगों का मॉक टेस्ट आपको पता है होगा बहुत पहले से ही मॉक टेस्ट हो रहा है, शायद दस जुलाई से ही मॉक टेस्ट हो रहा है उनका। तो इतने दिन में मॉक टेस्ट कंप्लीट हो जाएगा और इतनी जल्दी मॉक टेस्ट कराना भी पॉसिबल नहीं है, इसलिए आपका हो सकता है कि जो तेईस जुलाई से एग्ज़ाम है आपका, हो सकता है तेईस जुलाई से आपका मॉक टेस्ट हो और सात या आठ दिन तक मॉक टेस्ट हो, उसके बाद अगस्त में आपका एग्जामिनेशन शुरू हो। जैसा भी न्यूज़ रहेगा आपको हम अपडेट करते रहेंगे। अब मिलते हैं हम अगले वीडियो में।